दो हज़ार बीस बहुत ही जल्दी चालू होने वाला है और इस दो हज़ार बीस में आपको स्मार्टफोन्स के अंदर काफी अलग अलग टाइप की टेक्नोलॉजीज देखने को मिलेंगी और जो सबसे ज्यादा अच्छी जो टेक्नोलॉजीज होंगी ना वो ऑब्वियसली आपको फ्लैगशिप फोन्स में देखने को मिलेंगी। और आज हम यहीं पे पता लगाने वाले हैं यानी कि दो हज़ार बीस के best upcoming most awaited flagship phones के बारे में, यानी कि ये वो फ्लैगशिप फोन्स है जो कि दो हज़ार बीस में जिनका आप सब लोगों को बेसब्री से इंतजार है और ये हो सकता है मार्केट में आके मार्केट को थोड़ा बहुत डिस्टर्ब वगैरह भी कर दे। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना और चैनल पर पहली बार होना तो क्यों ना इसे सब्सक्राइब क्यों नहीं करते। लेकिन बात करें नंबर वन फोन जो इस लिस्ट में आता है ना वो आता है realme x three Pro। अगर बात करें realme x two Pro की तो वो तो अभी अभी लॉन्च हुआ था और realme की तरफ से काफी अच्छा एक फ्लैगशिप किलर फोन था, यानी कि थर्टी थाउजेंड में काफी ज्यादा अच्छी चीजें मिलती थी। लेकिन वही बात करें realme x three Pro में क्या आपको देखने को मिल सकता है, वेल हो सकता है इसके अंदर आपको देखने को मिल जाए latest Qualcomm Snapdragon eight sixty five processor, क्योंकि realme ने ऑलरेडी प्रॉमिस कर दिया कि वो एट सिक्सटी फाइव वाला फोन तो लाने वाले हैं और इस ये फोन आता है तो इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा फाइव जी। और इसी के साथ ही realme x three Pro में आपको देखने को मिल सकता है one twenty hertz refresh rate वाला डिस्प्ले, क्योंकि ऑलरेडी नाइंटी हर्ट्ज का जो डिस्प्ले है ना वो ऑलरेडी realme x two Pro में आ चुका है। अब बारी आती है realme x three Pro की, इसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिले। इसके साथ ही कहा जा रहा है कि इसके अंदर आपको हो सकता है देखने को मिल जाए सुपर वूक टू पॉइंट जीरो, यानी कि सिक्सटी फाइव what की चार्जिंग, जो कि मात्र पच्चीस मिनट्स के अंदर फोन की बैटरी को zero to hundred percent charge कर सकती है। इसी के साथ ही क्या पता आपको देखने को मिल जाए वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल का कैमरा, क्योंकि सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल चुका है। काफी ज्यादा अमेजिंग बात हो जाती है। और बात करें फोन लॉन्च कब हो सकता है, वेल हो सकता है फोन आपको शायद मिड टू थाउजेंड ट्वेंटी में देखने को मिल जाए और फोन की कीमत अगर thirty to thirty five thousand rupees के अराउंड होती है ना, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग बात होने वाली है, बहुत ही कमाल का फोन होने वाला है ये। और वही बात करें realme के सबसे बड़े कंपटीशन के बारे में तो बारी आती है redmi की, और redmi का भी flagship phone obviously redmi K thirty Pro, क्योंकि ऑलरेडी redmi k thirty China में लॉन्च हो चुका है, Snapdragon seven sixty five G five G के साथ आता है, वो पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलता है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। तो हो सकता है ये सारी चीजें आपको redmi के K thirty Pro में देखने को मिल जाए, यानी कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate display, sixty four megapixel का जो कैमरा आपको redmi K thirty में देखने को मिला ना, हो सकता है same redmi K thirty Pro में भी सोनी का I M X six eight six sixty four megapixel का कैमरा देखने को मिल जाए। ऑब्वियसली इसमें फाइव जी आने वाला है। और अगर xiaomi का फोन है ना तो मेरे को ऐसा लगता है कि इस फोन की कीमत है ना थोड़ी सी कम होने वाली, क्योंकि जो xiaomi है ना वो सबसे सस्ते फ्लैगशिप प्रोसेसर वाले फोन्स को बनाने में एक्सपर्ट हो रखी है। तो हो सकता है अगर इस फोन की कीमत तीस हजार के अंदर होती है और ये फोन अगर इंडिया में आता है, बहुत ही ज्यादा कमाल की बात होगी। और ऐसा भी हो सकता है कि इस फोन के साथ आपको देखने को मिल जाए xiaomi की हंड्रेड what की फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी, क्योंकि xiaomi ने ऑलरेडी प्रॉमिस कर दिया कि इस टाइप की टेक्नोलॉजी वो बहुत ही जल्दी लाने वाले हैं। अगर इस फोन में आती है ना तो बहुत ही ज्यादा किलर चीज होने वाली है ये। और अगर हम इसके बाद बात करें oppo की, तो oppo भी अपना एक फ्लैगशिप फोन लाने वाली है अपनी Reno series के अंदर। अब बेसिकली oppo का जो फ्लैगशिप फोन होगा ऑब्वियसली उसमें Snapdragon eight sixty five होगा, फाइव जी होगा, शायद high refresh rate display, AMOLED screen, ये सारी चीजें देखने को मिल जाए। लेकिन एक ऐसी चीज oppo introduce कर सकती है टू थाउजेंड ट्वेंटी में जो काफी बड़ा गेम चेंजर हो सकती है, वो है अंडर डिस्प्ले कैमरा। यानी कि अंडर डिस्प्ले कैमरा की टेक्नोलॉजी ऑलरेडी oppo के पास है, बस उसे इंप्लीमेंट करना एक फोन के अंदर। हो सकता है कि वो oppo Reno series का जो अगला फोन हो जो कि फ्लैगशिप फोन होने वाला है उसके अंदर ये टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिल जाए। इसी के साथ ही सुपर वूक का कोई हंड्रेड what charging वाला वर्जन भी आपको इसमें इंट्रोड्यूस होते हुए देखने को मिल सकता है। यहां तक कि जो वायरलेस वूक चार्जिंग है ना वो भी आपको oppo Reno के अगले फोन में देखने को मिल सकती है। यानी अगर हम टेक्नोलॉजी पर्सपेक्टिव से बात करें ना तो काफी ज्यादा कमाल का फोन होने वाला है ये oppo Reno का जो अगला फ्लैगशिप फोन होगा। लेकिन हो सकता है इसकी प्राइस हो जाए थोड़ी सी ज्यादा, लेकिन फिर भी जो टेक्नोलॉजी जो इनोवेशन में देखने को मिलने वाला है ना oppo के नए फोन के अंदर, वो काफी ज्यादा देखने वाली बात होगी। और अगर हम इसके बाद बात करें सैमसंग की तो Galaxy S eleven जो कि अराउंड फरवरी एंड में लॉन्च होने वाला है। वेल देखा है तो ये फोन जो है ना वो ऑलरेडी लीक हो चुका है, लेकिन इस फोन के अंदर आपको देखने को क्या क्या मिल रहा है, जैसे वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate display, punch hole cameras, one zero eight megapixel का एक नया सैमसंग का सेंसर जिसकी इमेज की क्वालिटी शायद और ज्यादा बेटर हो जाए। कहा तो यह भी जा रहा है कि इंडिया में जो वर्जन आएगा उसके अंदर हो सकता है आपको स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव देखने को मिल जाए, फाइव जी फोन हो सकता है इंडिया में सबसे पहले आने वाला। ऊपर से मतलब काफी कमाल कमाल की टेक्नोलॉजीज आपको Galaxy S eleven में देखने को मिलेंगी और कैमरा वाइज भी जो फोन होगा ना काफी ज्यादा एडवांस होने वाला है। लेकिन Galaxy S eleven के साथ एक और फोन लॉन्च हो सकता है, वो हो सकता है Galaxy fold two. ये बिल्कुल कुछ वैसे डिजाइन का फोन होगा जैसे आपको नया मोटो रेजर देखने को मिलता है, यानी कि फ्लिप फोन के कंसेप्ट में हो सकता है, फाइव जी हो सकता है, इसके अंदर फ्लैगशिप प्रोसेसर हो सकता है, एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा, यानी कि Galaxy S eleven का एक फोल्डेबल वर्जन के रूप में इसको सैमसंग लॉन्च कर सकती है। और हो सकता है इस फोन की कीमत एक लाख रुपए से कम। लेकिन जो सैमसंग है ना वो यही नहीं रुकने वाली। अभी जो उसने गैलेक्सी फोल्ड वन निकाला था ना, हो सकता है कि इसी के कंसेप्ट को वो इंप्रूव करके एक नए डिजाइन में सिमिलर कंसेप्ट पे एक नए फोन को लॉन्च करे, यानी कि ऐसा फोन जो कि अनफोल्ड होकर एक टैबलेट बन जाए। और खास बात तो इस बार सैमसंग के गैलेक्सी फोल्ड लाइनअप के साथ यह है कि हो सकता है कि जो सैमसंग है ना इस बार फोल्डिंग ग्लास की जो टेक्नोलॉजी है ना उसको अपने नए फोल्डेबल स्मार्टफोन्स में इंप्लीमेंट करे। यानी कि अभी क्या होता है कि जो फोल्डेबल डिस्प्ले वाला जो पार्ट होता है ना वो प्लास्टिक से कवर्ड होता है, उस पर आसानी से स्क्रैचेस आ सकते हैं। अगर उस पर जो सैमसंग अगर फोल्डिंग ग्लास की टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करता है ना, बहुत ही ज्यादा कमाल की बात होने वाली है। और इस साल जो फोल्डेबल फोन के रेट्स है ना काफी ज्यादा चीज से गिरने भी वाले हैं। तो देखते हैं कि फोल्डेबल फोन में स्पेशली गैलेक्सी फोल्ड में आपको क्या नया और क्या मजेदार देखने को मिलता है। और अगर हम बात सैमसंग की कर रहे हैं तो कैसे बात ना करें apple की, क्योंकि apple है इनका सबसे बड़ा कॉम्पिटिशन। और ऑब्वियसली iPhone twelve इस साल आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि टू थाउजेंड ट्वेंटी के आईफोन्स में आपको देखने को मिलने काफी ज्यादा डिजाइन चेंज। iPhone twelve का हो सकता है नॉच छोटा डिजाइन में हो सकता है और चेंज, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का प्रोमोशन डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही काफी सारी रूमर्स ये भी बता रही कि आपको मल्टीपल आईफोन्स देखने को मिले, यानी कुछ फोर जी आईफोन्स भी देखने को मिलेंगे, कुछ four G plus five G iPhones भी देखने को मिलने वाले हैं। मतलब काफी अलग अलग सेगमेंट्स में जो apple है ना वो आने वाली है, काफी ज्यादा मल्टीपल फोन्स को निकालने वाली है। बाकी देखते हैं कि एग्जैक्टली आपको क्या देखने को मिलता है, क्योंकि रूमर्स तो काफी ज्यादा एक्साइटिंग होते हुए जा रहे हैं। और अगर हम इसके बाद बात करें वन प्लस के फोन्स की, तो already OnePlus eight lite, eight और एट pro तो लीक हो ही चुके हैं, इनके रेंडर भी सामने आ चुके हैं। लेकिन बात करें तो ऑलरेडी इनके बारे में काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन, यानी कि स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव हो सकता है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का सोनी इमेज सेंसर हो सकता है, फाइव जी सपोर्ट के साथ आ सकते हैं, punch hole one twenty hertz refresh rate वाला डिस्प्ले देखने को मिल सकता है। यानी कि बेसिक चीज तो हमें तैयार है। लेकिन अगर हम बात करें इसके बाद जो oneplus eight T आएगा उसमें काफी ज्यादा कमाल हो सकता है, और हो सकता है शायद वन प्लस उसमें अंडर डिस्प्ले कैमरा की टेक्नोलॉजी को इंप्लीमेंट करने की कोशिश करे। अगर इस टाइप की चीजें होती तो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग वाली बात होगी। हो सकता है इस बार आपको वॉप चार्जिंग का फिफ्टी what का एडिशन देखने को मिल जाए, और जो लोग हमेशा से वायरलेस चार्जिंग वन प्लस के फोन से मांग रहे थे तो हो सकता है इस बार आपको Warp wireless charging OnePlus eight Pro या फिर eight T Pro में कहीं ना कहीं देखने को मिल जाए। अगर इस टाइप की चीजें इंप्लीमेंट होती है OnePlus के थोड़े महंगे फोन्स के अंदर तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बात होगी। वेल अगर इतनी सारी चीजें OnePlus डाल रहा है ना तो ऑब्वियसली उसके फोन के प्राइसेस थोड़े से तो बढ़ने वाले हैं। लेकिन अगर हम वहीं बात करें फ्लैगशिप गेमिंग फोन्स के बारे में तो आप लोगों को भी पता है कि सबसे बेस्ट जो गेमिंग फोन होता है ना वो है Asus का R O G Phone to आज के समय में। लेकिन अगर हम बात करें Asus R O G Phone three की तो उसमें क्या देखने को मिल सकता है? वेल इतना तो कंफर्म हो ही रखा है स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव आएगा, हो सकता है वो थोड़ा सा ओवरक्लॉक वर्जन हो, five G हो, थोड़े इंप्रूव कैमरास देखने को मिल जाएंगे। और सबसे बड़ी चीज उसमें यह हो सकती है कि वो दुनिया का पहला फोन हो सकता है जिसके अंदर आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाए, यानी कि Snapdragon eight sixty five already capable है वन फोर्टी फोर हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले को सपोर्ट करने के लिए। और हो सकता है कि जो Asus है वो अपने R O G Phone three में इसी डिस्प्ले को इंप्लीमेंट कर दे। वहीं इस फोन के अंदर आपको बेटर कूलिंग, बेटर एसेसरीज और बेटर गेमिंग का और अच्छा सपोर्ट देखने को मिल सकता है। बाकी देखते हैं कि Asus अपने इस फोन के साथ क्या करते हैं और काफी ज्यादा कमाल का फोन होने वाला है। और अगर Asus है ना, अगर पिछली बार के R O G Phone to जैसे ही इस फोन की कीमत फोर्टी थाउजेंड से कम करके से इंडिया में लाती है ना, बहुत ही ज्यादा क्लियर बात होने वाली है और उस समय तो बहुत ही ज्यादा मजा आ जाएगा। और देखा जाए तो टू थाउजेंड ट्वेंटी में काफी ज्यादा अलग अलग टेक्नोलॉजीज का भी इंट्रोडक्शन होने वाला है, लेकिन हम किसी और वीडियो में कवर करेंगे। बाकी मेरा आप लोगों से एक सवाल है कि आप लोगों को कौन से फ्लैगशिप फोन का सबसे ज्यादा इंतजार है? प्लीज ये बात मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.